कि अलगवाइज वालकम बाक टू सीपी क्लासेज आपका अपना चनल जहां पर क्या मिलते हैं आपको रेगुलर अपडेट्स और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ सेशन 2021-2022 के लिए जो सिलेबस CPSC ने अभी इंटिड्यूस किया है क्लास 9 और क्लास 10 के लिए उससे पहले मैंने एक वीडियो बने आया था जिसमें मैंने डिसकस किया था क्लास 11 और क्लास 12 का सिलेबस अकाउंट्स एकनॉमिक्स और बिजनस टेटीज का और सेशन 2021-2022 तो अ आगर आप चैनल पर नए आए हैं पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लो जल्दी से चैनल को बेल के नोटिफिकेशन के साथ और लाइक करना शेयर करना कमेंट करके बताना सिलेबस फिट होता है आपकी उम्मीदों में जैसा सोचा था क्या उससे बनाया गया है चलिए ब पर होगा आपका 90 मिनट का इसमें कॉनकों से चैप्टर्स डाले गए बिसी कली नंबर सिस्टम्स आट मार्क्स एलजब्रा पांच नंबर कोडिनेट जोमेट्री चार नंबर जोमेट्री 13 मार्क्स इन सारी चीज़ों को मिलाकर आपकी टोटल मार्किंग बनती है चालिस नंबर की और दस नंबर का होगा आपका इंटर्नल असेस्मेंट टोटल आपका फर्स तर्म हो गया 50 मार्क्स यहां पर हर चेप्टर की डिटेल दी गई है कि जैसे नंबर सिस्टम में क्या-क्या चीज करनी है तो इस पूरी फाइल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा वहां जाकर आप डिटेल में देख सकते हैं कि इस चेप्टर के अंदर आपको क्या-क्या चीज़ें करनी है तीक है अचा अगर इंटरनल असेस्मेंट की बात करूं जो कि अभी म बिलाकर बनेंगे आपके डस नंबर ठीक है बात करना है अगर सेकिंड तर्म में आपका आगया अलजब्रा बाकि बचा हुआ बिसी के लिए जो में इस जो टॉपिक फर्स्ट टर्म में कवर नहीं हों गे इन सभी चीज़ों के बाकि टॉपिक्स आपके सेकिंड यों में संभर इस तरह के से आपका टोटल वनता है पचास नंबर का इंगर मैं बात करूं कि अगें पर नबैर लगा नबर का तो टोटल आपके 40 नमबर और 10 नमबर डेफिनिटली इंटर्नल के हैं देखिए जो 10 मार्क्स इंटर्नल के हैं उसका जो जिस तरीके से वो असस्स किया जाएगा वो सेम है हर बाद 9 में भी ऐसा ही था तो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको लिंक वहाँ से आप देख सकते हैं अगर बात करूं सेकिंड डाम से लेबस की यानि कि जो बच गया था टॉपिक जो फर्स टर्म में कवर नहीं हुआ वो सारे की सारे टॉपिक आपके सेकिंड टर्म में कवर हो जाएंगे और इंटर्नलों का दस नंबर तो टोटल हो गया आपका पचास मार्क का पेपर तो इस तरीके से इसलेबस को 9 और 10 के मैट्स के सिलेबस को डिवाइड किया गया है ठीक है चलिए अब समझते हैं हम कि साइंस का जो आपका सिलेबस है देखिए, Unit 1 में दिया गया है, Matter, Its Nature and Behavior, Chapter 2, 9 नमबर का, Organization in the Living World, Chapter 5 and Chapter 6, 80 marks, Motion, Force and Work, Chapter 8 and 9, 30 marks, यह आपका Term 1 का सलेबस है, 40 नमबर का, Term 2 में अगर हम चले, Matter, Its Nature and Behavior, Chapter 3 and Chapter 4, then Chapter 13, which is Organization in the Living World, तो Chapter 3 and 4 को वेटेज दी गई है, 18 नमबर की, और Chapter 13 को वेटेज दी गई है, सिरफ 8 marks गी, और Motion, Force and Work, Chapter 10 और Chapter 11 है आपके, 14 नमबर के, तो इस तरीके से आपका Term 1 और Term 2 को मिला कर, 40-40 मिला दी हमने, टोटल बना 80 नमबर, इंटरनल असेस्मेंट, अगें Term 1 में 10 नमबर, Term 2 में भी 10 नमबर, टोटल आपके बन गए 100 नमबर, तो सलेबस को मैं कहूंगा, बहुत बढ़िया तरीके से डिवाइड किया गया है, ताकि स्टूडेंट को किसी भी तरह की प्रॉब्लम ना हो, यह हम मैं बोलूँगा कि डिटेल दे रखी है, डेफिनेटल इसके उपर जरूर गो तुरू करियेगा, यह सारा लिंक, डिस्क्रिप्शन में हो गई आपके बाद, जैसा मैं बार-बार आपको रिमाइंड करा रहा हूं, तो वहां से आपको प्रप्रेशन करने में बहुत इसी हो 14 मार्क्स, यह टर्म 1 के आपके हो गए, 40 नमबर, टर्म 2 में क्या कि अब, चप्टर 4, चप्टर 5 डाला है, 10 नमबर का, चप्टर 8, चप्टर 9, 13 नमबर, चप्टर 12, 13, 12 नमबर के, और चप्टर 15 डाला गया है, 5 नमबर का, तो इस तरीके से इंटरनल अगेरा सब को मिला क आपके total बन जाएंगे 100 नमबर यह आपका science का syllabus इस तरीके से divide किया है ठीक है अब मैं बात करूं अगर आपका social science का syllabus class 9th अगें पहले लेंगे हम लोग ठीक है class 9th में कैसे divide किया गया है इंडिया इन कंटेंपरेरी वर्ल्ड 10 नमबर का contemporary इंडिया वन 10 मार्क्स का democratic politics भी 10 नमबर की और economics भी 10 नमबर की तो सबको 10-10 नमबर की वेटेस दी गई तो बन गया चालिस नमबर का आपका term 1 का syllabus और class 9th ठीक है term 2 की अगर बात करें उसमें क्या डाला बाकी जो बचा हुआ पोर्शन है बड़ा simple है समझना तो जो बाकी बचा हुआ पोर्शन है इंडिया कंटेंपरेरी इंडिया democratic economics का सब अगें 10-10-10 के कर दिये तो टोटल हो गए 40 यह होंगे term 2 में कौन से होंगे वो यहां से आपको बिल्कुल clear हो जाएगा ठीक है यह सारी चीज़ें decide की गई है देखिए यहां पर एक चीज़ और बताए गई है list of map items class 9th के लिए important है हिस्टी का subject है chapter 1 French Revolution outline political map of France यह सारी चीज़ें आपको समझ लेनी है यही सारी चीज़ें करनी है जो बताया गया है ठीक है बताया गया इंडिया size and location के असाब से mountain ranges, peaks, plateau, coastal plains यह सब no doubt जरूर कर लिजेगा अपने पास आप तो आप चलते हैं यह term 2 के map के बारे में items दे रखे हैं ठीक है यह भी जर और अगर मैं internal assessment की बात करूं तो पांच नंबर paper pen test जो हो था आपका periodic उसके होंगे और बाकी quiz, debate, role play वगेरा जो भी सारी चीज़ें होती हैं हमके पांच नंबर हैं तो periodic assessment के 10 नंबर को होगे portfolio में पांच नंबर का दिया गया वेटे जिसमें आपके classwork assignment, narration, journal, achievement, etc. and student की activities के पांच नंबर तो total मिलाकर इस तरीके से आपके सारे मिलाकर आपके interval में 20 नंबर count किये जाएंगे ठीक है अब बात करते class 10th की, term 1 का syllabus क्या है होंगा, इंडियान contemporary world, 10 नंबर, almost यह बिल्कुल ऐसा ही है, जैसा 9th का divide किया दिया तो इंडियान contemporary world part 1, 10 marks, then contemporary India, 10 नंबर, democratic, 10 marks, economics, 10 marks और same, जो बाकी बच गया मतलब इनका जो बचा हुआ portion होगा, वो आपका term 2 में cover हो जाएगा और weightage रहेगी same आपकी 10-10 नंबर वाली ही, ठीक है, यह course content समझना जरूरी है ठीक है, जैसे इंडियान contemporary world part 2, term 1 के लिए, इसमें यह यह topic आपको करने है French Revolution, Idea of Nation and so on, तो इस को मैं कहूंगा इसका प्रिंटाउट निकाल लें या अपने पास इसकी आप मार्किंग कर लें अपनी बुक के अंदर ताकि आपको clear हो जाए, क्या क्या करना है, यह map के बाले में items फिलिस दी है, town 1 में, जोग्राफी में जैसे बोला chapter 1 के अंदर थे क्या क्या चीज़े करनी है, क्या क्या चीज़ें आपको छोड़नी है, ठीक है, इंटरनल assessment की marking बिल्कुल वैसे ही है, जैसे मैंने आपको थोड़ दर पहले बताया था, periodic assessment, dust number, portfolio 5 number, subject enrichment activities, 5 marks, ठीक है, तो आपका mathematics का, science का और social science का, तीनों का syllabus मैंने आपसे discuss कर लिए है, class 9th का और class 10th के लिए, यह वो syllabus है, जो session 2021-2022 में applicable होगा, क्योंकि इस बार semester system apply हो रहा है, term 1 को semester 1 कह सकते है, term 2 को कह सकते है, semester 2, उसके हिसाब से, पूरी की पूरी preparation आपको अब करनी है, ठीक है, तो all the best for your exams, for your preparation, time बहुत है अभी, आराम से आप preparation कर लेंगे, वीडियो में अगर न बैल के notification के साथ, और share कर दो वीडियो को comment करके बताओ, आपके इसाफ से divisions आई है, खुश हो, देखो, वैसा सीबेस से सबको कुछ कभी नहीं कर सेथा, तो कुछ बच्चे को लगेगा, बढ़ी असलेबस है, कुछ बगेगे, नहीं या, ऐसा नहीं होना चाहिए था, वैसा तो जैसा आ गया सलेबस, आप उसकी करिए planning बैठी, कि कैसे हम अपने teacher के साथ बैठीए, उनके साथ planning करिए कि कैसे इस सलेबस को बहुत अच्छे तरहीके से आप बिल्ड कर सकते हो, आप इस paper को कर सकते हो और पटे चक सकते हो अपने exams के अंदर, तो take care, bye bye, मैंता हूं आप से नेक्स वीडियो में तब तक